जय हिंद। तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट kis din aayega, यानी कि किस तारीख को आएगा। बहुत सारे यहाँ पे अफवाह उड़ाया जा रहा है कि दो घंटे के अंदर आएगा मैट्रिक का रिजल्ट, चार घंटे के अंदर आएगा इंटर का रिजल्ट। तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि एक्यूरेट रिजल्ट यानी कि किस तारीख को आएगा। बने रहिए इस वीडियो के साथ, हम पूरी जानकारी आपको देते हैं। वैसे हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि मैट्रिक के कॉपियों का मूल्यांकन अभी जारी है, लेकिन वही इंटर के कॉपियों की बात करें तो इंटर के कॉपियों का मूल्यांकन अब समाप्त हो चुके हैं। अब मैट्रिक का ही केवल बच चुका है और उसमें भी ओ एम आर सीट बच चुका है। तो ओ एम आर सीट तो आप लोग जानते हैं कि ओ एम आर सीट का मूल्यांकन मशीन द्वारा किया जाता है, जो कि आप लोग लाइव देख सकते हैं कि इसी प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक मशीन के द्वारा ही ओ एम आर सीट का मूल्यांकन किया जाता है और इसी के वजह से हम लोग का रिजल्ट बहुत ही जल्द आने वाला है। तो इस प्रकार आप लोग देख सकते हैं कि ओ एम आर सीट का मूल्यांकन इसी प्रकार के ऐसे ही मशीनों के द्वारा, इलेक्ट्रॉनिक मशीनों के द्वारा ही किया जाता है। और देखिए, अगर उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन की बात करें तो उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन अब समाप्त हो चुका है, यानी कि क्लास 12th का भी और क्लास 10th का भी, दोनों का उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन अब समाप्त हो चुका है। तो वही अगर ओ एम आर सीट के मूल्यांकन की बात करें तो ओ एम आर सीट का मूल्यांकन बस बच रहा है। तो ओ एम आर सीट का मूल्यांकन तो आप लोग देख ही चुके हैं कि किस प्रकार से मशीनों के द्वारा किया जाता है। इसको तो हम लाइव प्रूफ दिखा भी दिए हैं, तो मशीन के द्वारा हो रहा है, तो इससे पता चलता है कि बहुत जल्द हो जाएगा। और टॉपर के कॉपियों का मूल्यांकन जो है पुनः किया जा रहा है, क्योंकि टॉपर वेरिफिकेशन होना है, तो इसके लिए टॉपर जो व्यक्ति आए हैं उसका पुनः किया जा रहा है। और जो व्यक्ति टॉप में आएंगे, टॉप टेन में आएंगे, उसको पुनः इंटरव्यू लिया जाएगा, तो टॉपर वेरिफिकेशन होगा। तो वैसे ही सभी के पास अब कॉल जाना शुरू हो गया है और टॉपर के कॉपी का मूल्यांकन हो जाएगा, उसके बाद ही रिजल्ट आएगा। अगर एक्यूरेट रिजल्ट की बात करें कि फिक्स डेट किस तारीख को रिजल्ट आएगी, तो वैसे कोई भी बता नहीं सकता है कि किस दिन रिजल्ट आएगा, क्योंकि इसको केवल, इसकी बात को केवल बिहार बोर्ड के ही पता रहता है और किसी को पता नहीं रहता है। वही टॉपर वेरिफिकेशन की बात करें तो टॉपर वेरिफिकेशन जारी है और उसको टॉपर इंटरव्यू भी हो रहा है। टॉपर वेरिफिकेशन, टॉपर इंटरव्यू यानी कि स्टार्ट है, उसके बाद ही रिजल्ट आएगा। तो रिजल्ट किस तारीख तक आएगा तो इसका हम लोग केवल अनुमान ही लगा सकते हैं। तो रिजल्ट का प्रकाशन जो है हम लोग बता सकते हैं कि 18 March तक ले इंटर का यानी कि 12th क्लास का रिजल्ट जो है 18 March तक ले आने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। यानी कि अगर बात करें तो 18 March को एकदम फिक्स नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी बोल सकते हैं कि 18 March का रिजल्ट घोषित हो जाएगा, क्योंकि अब टॉपर वेरिफिकेशन भी स्टार्ट है और कॉपियों का मूल्यांकन भी समाप्त हो चुका है। वही ओ एम आर सीट के मूल्यांकन की बात करें तो ओ एम आर सीट का मूल्यांकन अब कुछ ही बच चुका है। तो ओ एम आर सीट का मूल्यांकन तो मशीनों के द्वारा किया जा रहा है, इसलिए बहुत जल्द ही ओ एम आर सीट का मूल्यांकन भी हो जाएगा और उसके बाद रिजल्ट प्रकाशित होगा। तो रिजल्ट प्रकाशित 18 March तक आएगा और वही इंटर के। अगर मैट्रिक के बात करें तो मैट्रिक का रिजल्ट जो है इसी माह के अंतिम सप्ताह के अंदर आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, लेकिन कोई माई के लाल ऐसे नहीं बता सकता है कि किस दिन रिजल्ट प्रकाशित होगा। हम अनुमान लगा के भले ही बता सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे बोल रहे हैं कि 24 घंटे के आएगा अंदर, 50 घंटा के अंदर आएगा, 10 घंटा के, 2 घंटा के अंदर रिजल्ट प्रकाशन होने वाला है। तो ये सब फेक न्यूज़ है, इस सब पर हम लोग को ध्यान देना नहीं है। और हम लोग बता दें कि वैसे फेक न्यूज़ों पर ध्यान देने की बात नहीं है। और आप लोग अब कमेंट बॉक्स में बताइए कि यह मेरी वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो शेयर।